हेलो दोस्तों स्वागत है आपका PSRTTube चैनल पे मेरा नाम है लीना जन आज का मना डॉपिक है Imageify WordPress Plugin Tutorial तो आज की वीडियो में हम सिखेंगे कि Imageify Plugin को कैसे इंस्टॉल करता है और उसका यूज कैसे किया जाता है और इसे वीडियो की डिस्क्रेप्शन में आपको वैब होस्टिंग का एक डिस्काउंट लिंक मिलेगा जहां से पर्चेस करने पर आपको मिलेगा टोटल 80% का डिस्काउंट तो डायरेक्ली जाके पर्चेस कर सकते हैं और अगर आपने भी देख इस चैनल को सब्स्ट्राइब कर लिजे और बैल आकन को भी प्रेस कर लिजे ताकि में एक्ष्ट कोई वीडियो प्लोटल को तो इसको नोडिपिकिशन सब सब पहले आपको मिलेंगे तो चली शुरू करते हैं और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे हम Imageify, Image Optimizer का यूज़ करके हम अपने website के images को compress कर सकते हैं ठीक है यह एक ऐसा WordPress plugin है जो अपने आप में एक बहुत ही lightweight plugin है और बहुत ज्यादा लोग इसको यूज़ करते हैं क्योंकि एक तो यह lightweight है और उपर से इसकी functionalities अच्छी है इसको easy to use है ठीक है तो यह बहुत सारे इसके features है जिस वज़े से Imageify को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है ऐसा नहीं है कि Imageify ही बहुत ज़्यादा यूज़ होता है अगर हम बात करें Smush plugin की तो smush program को भी बहुत जादा यूज़ किया जाता है और auto optimize को भी बहुत जादा यूज़ किया जाता है लेकिन auto optimize और smush इन दोनों का वीडियो अलरड़ी बन चुका है ठीक है इसलिए हम आज की इस वीडियो में imagify का यूज़ करें तो अब आने वाले इस टाइम में offers बहुत अच्छे रहने वाले है ठीक है हलांकि कोई changes नहीं होगा 90% का discount चल रहा है और discount link है आपको इस वीडियो के description मिल जाएगा अगर आप जाके purchase करते हो तो आपको मिलेगा free domain और 90% discount तो guys link description में आप जाके directly purchase कर सकते हो और अपना business या फिर अपना blog अभी के अभी start कर सकते है ठीक है और अगर आपको कोई भी premium themes या plugins चाहिए lifetime के लिए कि अगर हम देखते हैं तो plugins और themes का क्या रहता है कि monthly yearly इसका subscription होते हैं ठीक है premium themes के या plugins के लेकिन जो link मैं आपको प्राइट करा रहा हूँ उसको तुझा अगर आप purchase करते हो तो आपको lifetime मिलेगा और themes और plugins पे आपको 95% तक discount भी मिलेगा यानि कि अगर आपको यह theme ले रहे हो अमल खरीद रहे हो 3500 रुपए 5000 रुपए 6000 रुपए में तो वही theme आपको 700 रुपए 800 रुपए में मिल जाएगा अभी lifetime के लिए तो guys बहुत बड़ी offer है दोनों discount link आपको इसी वीडियो के description मिल जाएगा तो आप डिरेक्ट लिजा के purchase कर सकते हैं अगर आपको hosting लेना है तो hosting नहीं तो themes और plugins जो भी आप चाहते हो तो मिल जाएंगे या जैसे कि elementor db सब कुछ मिलेगा आपको ठीक है वो भी lifetime के लिए तो चलिए अब बात करते हैं imageify plugin के बारे में तो गैस चलिए अभी एक बार हम क्या करेंगे यह हमारी site है जो की बर्पेक्स पर रन हो रही है जो hosting में आपको recommend कर रहा हूं उसी hosting पर हमारी site जो हो रन हो रही है तो चलिए अब यह हमारी site है और यहाँ पर कुछ images है जिसको हम definitely यहाँ पर compare करने बारे तो आपके तो यहाँ पर आप देख सकते हो 8 लाग से भी ज्यादा installation से imageify के जो की एक बहुत ही अच्छा count है है ना बहुत ज्यादा लोग जो है इसको actively इसको install कर रहे हैं और use कर रहे है आप लाग से ज्यादा लोग इसको actively use कर रहे है अपनी sites पर आप सोच सकते हो कितने सारे websites अब इसको एक्टिवेट कर लेंगे ओके तो अब हम आ चुके हैं यहाँ पर और हमारा dashboard आई है और dashboard में आप देश सकते हो imageify welcome to be the best way to easily optimize your images ठीक है तो चलिए अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर settings पर जाएंगे और हमें देखना है कि imageify की settings कहां पर आला कि यहाँ पर हमें मिल रहा है ठीक है sign up it's free I have my API की और go to settings ठीक है यहाँ पर हम go to settings पर click करेंगे तो यहाँ पर हम देख सकते हो हमें API की यहाँ पर डालने को बोल रहा है ठीक है तो हमें करना क्या है कि इस पर क्या है हमें सबसे पहले sign up करना पड़ेगा ठीक है तो definitely हमें इसको sign up करना ही पड़ेगा तो उसके लिए हम जाएंगे अगर dashboard पर और यहाँ पर हम sign up it's free इस पर क्लिक करेंगे enter your email to get an API की तो हम अपना email जो है यहाँ पर enter कर देंगे मैं एक demo email एंटर कर रहा हूं फिलाल के लिए इस पर मुझे आप mail करने कोश्मत करना तो शायद क्योंकि मैं यह mail कभी भी चेक नहीं करता हूं ठीक है तो मैं एक बार sign up पर क्लिक कर दूँगा और इसका जो API की है वो हमारे mail पर बेज दिया जाएगा और इसके बाद हमारे पास एक mail आएगा जो कि हमारे email आड़ी पर आएगा और वहां से हम उस API की को उठा लेंगे ओके तो गाईज यह रहा हमारा mail यह दो mail आया है welcome to imagery हम इसको उपन करके देख लेंगे तो यहां पर हम देख सकते हैं यह रहा हमारा API की ठीक है तो इस API की को मैं हां से copy कर लूँगा ठीक है यहां से copy करके हमारे site पर आ जाएंगे और इस API की को I have my API की या फिर हम जो है settings में जा सकते है settings में इमेजी 5 और यहां पर आ जाएंगे और इधर हम अपने API की को paste कर देंगे और save changes पर click कर देंगे ठीक है your API की is valid तो अब आप देख सकते हो इसकी settings हमारे सामने आ गया है तो guys यहां पर आप देख सकते हो यहां पर हमारी जो है API की पर गिरा यहां पर दिख रही है तो चलिए अब हमारा जो यहां पर settings की सबसे important चीज़ के बात कर दो यहां पर आपको मिलता है auto optimize images on upload तो auto optimize हो जानी चाहिए ठीक है तो आपको इसे check रखना है ठीक है इसको check रखोगे तो क्या होगा जब भी आगे से आप अपना कोई भी image upload करोगे उसको directly optimize कर दिया जाया अब दूसरा रहता है backup original images अब कभी भी माल लो कोई भी issue हो सकता देखो अगर आप एक घर में एक tv लेकर आते हो तो क्या होता है या तो वो tv 10 साल तक चल जाएगी company बोलती है कि एक साल की warranty बिलती है लेकिन वो tv10 साल तक अराम से चल सकती है कभी-कभी तो 15 साल तक भी चल जाएगी ठीक है, लेकिन कभी ऐसा भी तो होता है कि वो टीवी दो मेने में खराब हो जाए, हो सकता है possibility है, क्यों? क्योंकि electronic device है कभी भी खराब हो सकती है, वैसे ही हर चीज का एक अपना ही रहता है कि अगर इस plugin को आप यूज करते हो, in case इस plugin में कोई भी बग आ गया, कुछ भी हो गया, प्रोग्रामर से तो सब के पीछे काम करे, एक भी प्रोग्रामर ने एक भी नए इंटर्न ने, कोई भी गलती कर दी तो issues आ सकते हैं, उस case में आपके images खराब नहीं होने इसलिए backup original images का option यहाँ पे दिया गया है, ताकि कुछ भी error आ जाए कभी optimization के बीच में, तो आपका जो original images है, उसको कोई नुकसान नहीं होगा, तो इसलिए यह चीज बहुत जादा important होता है, आप हमेशा इसका backup रख लेना, तो यह company आपको यह option देती है, कि आप original images का backup रख पा रहे हैं, तो यह एक बहुत अच्छा option है, कि मतलब आपको अपका loss नहीं होगा, किसी की भी गलती हो जाए, loss आपका नहीं होगा, तो यह एक अच्छी बहुत है, lossless compression, अब गईज यहाँ पर lossless compression का option है, यह सब के लिए नहीं है, मतलब अगर आपका एक photography website है, आप एक बहुत कमाल का photo कीच के लाए हो, और आप जो है, उस photo को compress कर भी रहे हो, लेकिन आपके लिए quality बहुत ज़्यादा matter करती है, क्योंकि देखो photography website में सबसे important चीज़ क्या होता है, photo की quality है, और क्या होगी, है ना, अगर normal एक website है, एक blog है, या फिर एक e-commerce website है, photo दीखना चाहिए बस, बहुत matter नहीं करता, उसकी clarity होना, उसके pixels, उसका shutter speed, इस सब चीज़े होना मतलब इतना importance नहीं है, है ना, लेकिन एक photography websites के लिए, ये वाला जो है, option हमें चालू रखना पड़ेगा, check रखना पड़ेगा, तो आपका photography website है, तो definitely आपको इससे check रखना चाहिए, ठीक है, लेकिन, जिन लोगों के लिए, बस image होना चाहिए, उसकी clarity कोई इतना matter नहीं करता है, हलाकि clear रहेगी images, है ना, लेकिन photography वाली images जो होती है, उसको बहुत ज्यादा clear होना की चिरू होते है, ठीक है, अच्छा खासा clear रहेगा, अगर normal cases में भी, लेकिन अगर photograph उप्साइट तो आपको on रखना है, अब यहाँ पर, optimization, webp format, अब दोखो, आज के date में webp को introduce किया गया और इस पर बहुत ज्यादा खाम चल रहा है, क्योंकि webp format है कैसा format है, जो आपकी image की clarity को खराब किये बिना, बिल्कुल भी खराब किये बिना image की size को कम कर देता है, मुझे बहुत ज्यादा पसंद है यह चीज, कि यहाँ पर जो है, बहुत ही कमाल का feature है, कि आपको एक ऐसा format मिल रहा है, जो आपके images को बहुत ही light weight कर देगा, बहुत ज्यादा compress कर देगा, लेकिन clarity को बिल्कुल खराब नहीं होने मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो इसलिए यह वाला option भी आपको check रखना चाहिए, ठीक है, और इसके बाद, resize images, larger images और यह सब चीज़ आप कर सकते हो, और in चो जो भी आपको on रखना चाहो तो आप रख सकते हो, अगर कोई एक particular file size अगर आपको ज़्यादा यूज नहीं आदा यह ज़्यादा, यह ज़्यादा यूज नहीं आदा इसको off रख दो, ठीक है, इसको भी चाहो तो आप off रख सकते हो, बाखी यह जो चाहर आपको प्लक अप्टिवाइसर, इसको क्लिक करेंगे, इससे क्या होगा, आपके site पे अभी जितने भी images है उनको optimize कर दिया जाएगा ठीक है यह bulk optimizer पे हम आ चुके है ठीक है तो यहाँ पर you have 100% space credit left अब image पता निक क्या लिगा है लेकिन जो भी है all images greater than 2MB will be optimized when using a paid plan तो यह बारा paid option है आप यहाँ पर जाता है बाकी अगर हम देखे तो हम bulk optimization के यहाँ पर आ चुके हैं और यहाँ पर फिलाल के लिए सब कुछ optimize ठीक है आपको यह पर कुछ भी करने की जरूत नहीं अगर optimize करने की जरूत होती तो यह automatically आपको optimize कर देता सब कुछ पहले से optimize क्योंकि हम अलग-अलग plugins का यहाँ पर यूज करते रहता है तो उसके तुरू already सारे images को optimize कर रखा है अगर नहीं किया होगा होता यह तो automatically इसको optimize कर देता ठीक है तो यह वाला जो यह clear हो गई होगी और आपको यहाँ पर जो discount links है web hosting का discount link जिसने आपको 90% का discount मिलता है और साथ में free domain भी वो आपको इसी वीडियो को discussion मिल जाएगा वो discount link और साथ में premium themes और plugins का भी discount link आपको discussion मिल जाएगा बहुत ही कम price में premium themes और plugins आपको मिल जाएगे और अगर आपको वर्पेक्स से अगर आपने अपने तरह hosting पर्चेस नहीं किये और आपको नहीं आता है कैसे पर्चेस करना है तो गईज यह राप फुरा वीडियो आपको YouTube पर लिखना है और आपको यह जो पहला वीडियो मिलेगा यहां पर जिसमें 2600 व्यू है एक दिन हुआ है इस वीडियो का अप्रोड किये हुए इस वीडियो को आप देख सकते हो इस वीडियो का अंदर पूरा प्रसेस बताए कैसे कौन सा प्लान लेना है कैसे पर्चेस करते हैं सबकुछ इस वीडियो के अंदर कवर किया गया तो आप 6 को देख सकते हो और सीख के आप डियरकली फोलो करते करते बना सकते हो इस वीडियो के डिस्कूरा में भी आपको डिस्टाउं लिंक मिल जाएंगा कोई इस यू नहीं तो गाईज़ उम्हीद है कि आपको वीडिय देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद